Hello, welcome to rekha's kitchen. आज हम बनाएंगे नारियल की वड़ी, सूखे नारियल की, और उसे khobra Vadi भी कहा जाता है। तो स्टार्ट करते हैं। कढ़ाई में एक ग्लास शुगर लूँगी और एक गिलास पानी। जितने आप शुगर लोगे उतना ही आपको पानी लेना है। मुझे शुगर कम लगी तो मैंने थ्री फोर्थ ग्लास और ले लिए और उतना ही पानी ऐड कर लिया है। शुगर और पानी को मिक्स करेंगे, इसमें उबाला आएगा तब तक हम इंतज़ार करेंगे। उबाला आ गया है। अब हम जो मैंने छः नारियल मिक्सर में पीसे थे, सूखे छः नारियल, उसको मैं इसमें ऐड कर लूँगी। मैंने मिक्सर में पीछे, आप हाथ से भी कर सकते हो। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। इस बर्फ़ी को हम बहुत टाइम तक स्टोर कर सकते हैं, तो इसके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी हो जा अच्छा रहता है। इसे मैं मिक्स कर लूँगी। इसमें जो थोड़ा सा भी पानी होगा ना, उसे उसे बस जलाना है, नहीं रखना इसमें, और बहुत ही लो फ्लेम पे इसे पकाना है। इलायची डालूँगी, इलायची का पाउडर है। मैं इसे मिक्स कर लूँगी और लो फ्लेम पे पका लूँगी। बस इस तरह हमें इसे मिक्स करना है। एकदम लो फ्लेम पे बनाना है, बिल्कुल भी fast नहीं करना है गैस को। और ये हमारा रेडी हो चुका है बर्फ़ी। अब हम इसमें प्लेट रेडी कर लेंगे।
एक प्लेट लेंगे। प्लेट में ब्रश से घी लगाऊंगी। आप घी या तेल कुछ भी यूज़ कर सकते हो। तो हम घी लगा लेंगे। अब ये सब मैं इसमें डाल दूँगी। और इसको जमाना है। इसे हो जाए तो, नहीं तो आप कुछ भी बर्तन लेके इस पर ज़ोर से प्रेस कर लोगे तो ये अच्छे से जम जाएगी। ऐसे बर्तन लेके ऐसे प्रेस करना है इस पर, ताकि ये और अच्छे से जम जाए। इसे जमने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, आधे घंटे में जम जाती है। मैंने आधे घंटे इस पर छोड़ा था। अब ये देखो जम गई है, बहुत अच्छी तरह जमी है। अब इसको हम करेंगे कट। इसको जमने के बाद कट करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, तो मैंने तो जमने के बाद किया है, पर आप ट्राई करो कि इसको पहले कट कर सकते हो तो, ताकि आगे प्रॉब्लम ना आए। मुझे थोड़ी मेहनत लगी थी इसे कट करने के लिए। ये देखो मैंने कट कर लिया है।